यूपी में चलता रहेगा बाबा का बुल्डोजर सुप्रीम कोट का स्टेसें कार दंगे बाजो और पत्थर बाजो के आकाओं को लगा सत्मा देवन्थ और जिमाते उलमे हिंद के खेमों में मातम तो चलता रहेगा दंगाईयों पर बाबा का बुल्डोजर जी कोट के इस निर्देश के बार चर्चाएं आम हैं वो लोग जो 17 जून यानी की शुकरवार यानी जुम्मे के दिन एक बार फिर से पत्थरबाजी का प्लान बना रहे थे अब वो घरों की चट से पत्थरों को उठा कर शहर के बार वाफिस गटों और खाईयों में फैक रहे हैं क्योंकि बुल्डोजर पर रोक की उमीर लगाने वालों को कोट ने जटका दे दिया कानपूर में हुई हिंसा के बाद से यूपी में बाबा के बुल्डोजर की रफ्तार ऐसी तेज हुई कि अवेद अतिक्रमनकारियों के सासाथ पत्थर बाजों की नीदे उड़ गई तभी तो बुल्डोजर का खौफ दिल दिमाग में ऐसा समाया कि कोट का दर्वाजा खटकटाया तो कोट में ऐसा क्या हुआ? क्या सवाल जवाब हुए? क्या दलील दी गई? और फिर कोट ने बाबा के बुल्डोजर पर ब्रेक लगाने से क्यों इंकार किया? सब जिन मकानों को मलवे में तब्दील किया जा रहा है, वो मकान करीब 20 साल पुराने हैं, कई बार तो वो घर आरोपियों के नहीं होते, बलकि उनके बुड़े माबाप के होते हैं, सरकार बिना नोटिस के एक्शन में आ जाती है, ये कितना जायज है? इस दलील पर सरकार ने भी अपना पक्ष रखा, आईए बताते हैं सरकारी पक्ष रखने वाले तुशार महता ने क्या कहा कोट में? तुशार महता ने कहा ये कारवाई बिल्कुल निस पक्ष है, साथ ही कानून के दायरे में रह कर की जा रही है, और नोटिस देकर ही ये कारवाई हो रही है, किसी खास समुदाय को टार्गिट नहीं किया जा रहा ये सिर्फ सरकार को बतनाम करने का प्रियास है कोट में आगे क्या हुआ वो बताएंगे उससे पहले ये जान लीजिए कि बाबा का बुल्डोजर इस बार नई चर्चाओं में क्यों है दरसल 12 जून को बाबा के बुल्डोजर ने प्रियागराज हिंसा के आरोपी के घर को मलवे में तबदील कर दिया था ये कारवाई जमाते उल्म हिंद को नागवार गुजरी जिसके बाद ओट का डर्वाजा खट-कटाया गया और बाबा के बुल्डोजर को धर्म विशेश के खिलाफ साजिश का नाम दिया गया मगर सुप्रीम कोट में क्या हुआ अब वो भी समझे जस्टिस ए-स बोपन्ना और जस्टिस विक्रम नाथ की बेंच ने जम्यताय उल्म हिंद की जाजिका पर सुनवाई की और कहा की तुड़ाई का काम कानून के हिसाब से जारी रहे जानी ये आरेश जम्यत उल्म हिंद के लिए सख्मों पर नमक रगणने के जैसर साबित हुआ वहीं कोट ने सरकार को नसीयत भी दी कोट ने कहा कि सरकार इस बात का ख्यास ध्यान रखे कि कोई भी कारवाई नियमों को ताक पर रखकर ना की जाए और सरकार से तीन दिनों के अंदर फुल्डोजर एक्शन की पूरी जानकारी देने के लिए भी कहा और साफ कह दिया कि जो भी एक्शन हो रहे हैं वो नियम के अनुसार हो खैर कोर्ट ने तो साफ कर दिया है कि अगर नियमों का पालन किया जा रहा है तो कारवाई पर रोक नहीं लगेगी अब अगली सुनवाई वैसे मंगरवार को होनी है लेकिन तब तक तुड़ाई का काम चारी रहेगा और बाबा का बुल्डोजर यूही गरश्ता रहेगा प्यूरो रिपोर्ट न्यूजवर्ड इंडिया